हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप आज मैं आप लोगों के सामने बड़ी ही मज़ेदार सी ग्रेहों के नाम याद करने की ट्रिक लेके आ रही हूँ क्योंकि बच्चे सबसे ज़दा परेशान होते हैं कि कौन सा ग्रेह, कौन सा प्लैनेट सबसे छोटा, कौन सा बढ़ा इस चीज को याद करने में, सन से उनकी डिस्टेंस यानी दूरी के हिसाब से उनके सीक्वेंस याद करने में, मतलब ग्रेहों क्या जो टापिक होता है बच्चों के लिए बड़ा ही, बोरिंग, कन्फ्यूजिंग, क्योंकि लाइवली उन्होंने उसे देखा नहीं होता है, तो इस च दाट, ट्रेक्स, जो कि जी किस रिलेटिड मैस, रिलेटिड इंग्लिश रिलेटिड आपके सामने आपको मिलती रहेंगी, तो चलिए शुरू करते हैं फटाफट, सबसे पहली ट्रिक है आकार के हिसाब से, यानी कि कौन सा ग्रह सबसे छोटा, कौन सा प्रैंट सबसे रहा है, तो बस आपको इतना याद रखना है, जनता सुन, इवियम मशीन, तो जनता से जूपिटर, और सुन जो है आपका, वैसे तो यह सन लिखा है, बढ़ हम इसे सुन पढ़ेंगे, तो सुन, सैटन, यूरेनस, और नैप्चून, इवियम में आपका अर्थ, वीनस, और मास, और उसके बाद मशीन से आपका मरकरी, तो आपको बस आकार के हिसाब से आपके दिमाग में जैसे ही आए कि कौन सा प्लाइनेट सबसे बड़ा, कौन सा सबसे छोटा, तो आपको बस इतना धियान रखना है, जनता सुन, इवियम मशीन, और इसमें एक चीज़ और धिय मार्स और मरकरी में अगर आप कंफ्यूज हो, तो मर, मरकरी यानि मर गया, तो सबसे आकरी में इंसान क्या करता है, लास्ट में जाके मर जाता है, तो सबसे छोटा मर गया, यानि मर करी है, ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग सन के डिस्टेंस के हिसाब से, दूरी के हिसाब से कौन सा प्लैनेट सन के पास है कौन सा प्लैनेट सन से दूर है या फिर यह कह लीजिए सारे प्लैनेट के जो नेम है आप वो कैसे याद रख सेते हैं तो एक बड़ा अच्छा सा सेंटेंस है यह माई वेरी एदुकेटड मदर जस्ट शो अस नाइन प्लैनेट यानी मास वीनस एदुकेटड से अर्थ मदर से मास जस्ट से जोपितर शो से सैटल यू से अरिनस नाइन से नाप्चूर and प्लानेट अब एक और बहुत मज़ेदार बात जैसे कि हम लोग पूछा जाता है एक्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि कौन-कौन से क्रेह है जिने आप उपने नंगी आँखों से देख सकते हैं या आपको वो आखों से नॉर्मल शाम के वक्त जो है या फिर अर्ली मॉर्निंग आपको वो आस्मान में दिखाई देते हैं तो इसके लिए आपको एक बहुत गजब सी बात या दखनी है मंगलवार से सनीवार तक दिखाई देते हैं यह ट्रिक है कि आपको वो ग्रहे मंगलवार से शनीवार तक दिखाई देते हैं यानि मंगलवार से लेकर शनीवार के बीच में जितने भी दिनों के नाम आते हैं वो सारे ग्रहे जो हैं यानि टोटल पाच ग्रहे जो हमें अपनी जो निकेट आइस हैं नंगी आखे हैं उन से हम उन ग्रहों को देख सकते हैं ठीक है अब आखरी ट्रिक जो हम इसमें ग्रहों के उसमें बताने जा रहे हूं आप लोगों को वो है density के हिसाब से यानि कि घनत्व के अनुसार ग्रहों के नाम बढ़ते हुए क्रम में यानि सबसे जादा भारी सबसे देंस्ट ग्रह जो है वो कौन सा है उसके बाद कौन सा था आरते लास इससाब से है आपको बताने जा रहे हूं तो सूजन मूव हो गई जैसे किसी के चोट लग जाए जोज्या नाढ़ा आती है तो सूजन है वह मूव हो गयी वanno कि वह याद रखना है कि जब बहुत चोट लग जाती है तो बहुत जादा उस जगह दर्द हो जाता है बहुत डेंसिटी हो जाती है उस जगह की तो वहां से क्या है सूजन मूव हो गई तो उसके लिए यह ट्रिक है आपकी सूजन तो सूजन यानि सैटन यूरिनस जूपिटर रखने अगर आकार के बारे में आपसे बात आती है तो जनता सुनी विया मशीन और सुछी से दूरी के बारे में बात आती है तो माइवेरी एजुकीटीड मदर जश्योवस नाइन प्लानेट्स अगर नंगी आँखोंसे ग्रह दिखाई देने की बात करती है तो मंगल वार यह चार जो हैं आपको sentences याद रखने हैं. Thank you viewers.